देखिए दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास राशन कार्ड है और राशन कार्ड में कुछ ना कुछ फैमिली मेम्बर का जो नाम है ना वो छूट गया है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में कोई नए सदस्य का जन्म हो गया है जिनका आप राशन कार्ड में नाम जोड़ना चाहते हैं। कई बार देखा जाता है कि राशन कार्ड में से कुछ नाम डिलीट भी करना पड़ता है, या फिर कई भी देखा जाता है कि राशन कार्ड में कुछ सदस्य का जो है नाम में कुछ गलती हो गया है, फिर किसी प्रकार की कुछ गलती हो गया है तो उसमें सुधार करने की आवश्यकता होती है। तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने जा रहे हैं कि आप बिहार से हैं और बिहार में आपका राशन कार्ड बना हुआ है और किसी प्रकार की करेक्शन करना चाहते हैं या फिर नाम जोड़ना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, तो किस तरह से ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आज का वीडियो जो है इसी पर बेस होने वाला है और सभी चीज़ों को क्लियर करके बताएंगे किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, किस तरह से राशन कार्ड की जानकारी आपको फैच करनी है और किस तरह से उसमें सुधार करनी है या फिर नाम जोड़नी है, डिलीट करनी है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आपके पास जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रेडी कर लेने हैं और किस तरह से आपको पीडीएफ ही तैयार करना है। सबसे पहले तो जो भी राशन कार्ड में आवेदक है जिनके नाम से राशन कार्ड बना हुआ है, आप में से काफ़ी सारे लोग कहते हैं ना कि आवेदक कौन होता है हमको पता नहीं होता है। तो देखिए इस तरह से आपके पास राशन कार्ड होगा तो इसमें देख सकते हैं कि कार्डधारी का जो नाम लिखा होगा यहाँ पे वही जो है इसका मुखिया है, ठीक है। और फर्स्ट में यहाँ पे देख सकते हैं कि उनका नाम लिखा होगा, यही जो है राशन कार्ड के मुखिया है, इन्हीं के नाम से जो है राशन कार्ड है। सबसे पहले क्या करेंगे कि ऑल डॉक्यूमेंट में जो है एक पीडीएफ तैयार कराएंगे जिसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगाने हैं सबसे पहले क्लियर कर देते हैं। आपके पास जो पुराना राशन कार्ड है उसको आपको फर्स्ट में लगाना है और सभी पे जो है सिग्नेचर आपको करना है। सबसे पहले फोटो कॉपी करवाकर इस तरह से सिग्नेचर करवा लीजिएगा, हालांकि हमने यहाँ पे ब्लर कर रखा है। उसके बाद इनका जो है बैंक पासबुक, यानी कि जो भी राशन कार्ड के आवेदक हैं उनका बैंक पासबुक रहेगा। फिर यहाँ पे उनका जो है इसी में निवास रहेगा। इस, अ, पीडीएफ में आपको जो है आय जाति नहीं लगाना है, क्योंकि आय जाति जो है अलग से आप अपलोड करेंगे, हालांकि इनके ही नाम से रहेगा जो आवेदक हैं, बाकी इनका केवल इसमें निवास डालना है। उसके बाद इनका जो है आधार कार्ड रहेगा। फिर यहाँ पे जितने भी फैम-, फैमिली मेम्बर हैं उन सभी का जो है आधार कार्ड इसी में आपको स्कैन कर देने हैं। अगर किसी का विकलांग प्रमाण पत्र है, विकलांग है तो विकलांग का भी प्रमाण पत्र आप यहाँ पे लगाएंगे और सभी पे जो है सिग्नेचर आपको करना मैंडेटरी है, नहीं करेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो इस तरह से एक पीडीएफ में आपको डॉक्यूमेंट तैयार करवा लेना है। उसके बाद अलग-अलग जो है कास्ट और आय, यानी कि एक जो है कास्ट सर्टिफिकेट और आय सर्टिफिकेट अलग जो है पीडीएफ ही में स्कैन कर लेना है, जिसका साइज जो है एक एमबी से तीनों डॉक्यूमेंट का कम होना चाहिए। ये आपका डॉक्यूमेंट हो गया। आय जाति निवास आवेदक के ही नाम से बनेगा, सभी फैमिली का बनाना कोई भी मैंडेटरी नहीं है, सभी फैमिली का आधार केवल देना है, आय जाति निवास केवल आवेदक का और पासबुक देना है। उसके बाद ग्रुप जो इस तरह से फोटो होता है, फोटो आपको रख लेनी है और उसके बाद जो है आवेदक जो है जिनके नाम से राशन कार्ड है उनका जो है सिग्नेचर यहाँ पे स्कैन करके तैयार कर लेना है। E P D S Bihar search करेंगे तो आपके सामने ई पी डी एस बिहार का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अप्लाई फॉर आरसी ऑनलाइन का एक बटन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिया गया है कि किस तरह से आपको जो है फॉर्म वगैरह वगैरह भरना है। आप चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन इस वीडियो को देखिए हम सभी जानकारी को क्लियर कर देंगे, ठीक है।
सबसे पहले क्या करना होगा कि आपको जो है लॉगिन के बटन पर क्लिक करना होगा। अब जैसे ही लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको एक जन परिचय का जो है आईडी क्रिएट करना होगा। ध्यान रखेंगे कि आपको जो है न्यू आईडी क्रिएट करना है, तभी जाकर जो है जो भी राशन कार्ड मेंबर में या फिर ration card में आप किसी प्रकार की करेक्शन करना चाहते हैं, नाम जोड़ना चाहते हैं, नाम डिलीट करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे कर पाइएगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है कि आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे साइन अप फॉर मेरी पहचान, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्या करेंगे कि कोई एक यूनिक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि पहले से जन परिचय में नहीं होना चाहिए, वो नंबर यहाँ पे डालकर जनरेट ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि इस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पे डालकर इसको वेरीफाई कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है फर्स्ट नेम लिखना है, जो भी राशन कार्ड के जो मुखिया होते हैं, राशन कार्ड में जिनका फर्स्ट में नाम होगा, आप सभी जानते हैं कि महिला हो सकती है फिर कोई भी पुरुष हो सकता है, जो कि फर्स्ट में वो परिवार का जो है मुखिया होता है उसके नाम से ही आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो उसका फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे लिखना है। फिर उसका जो है डेट ऑफ बर्थ जो भी आधार कार्ड वगैरह वगैरह है उसके हिसाब से लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे जेंडर मेल फीमेल आपको देखने को मिल जाएगा, जो भी है उसको सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पे जो है आपको एक यूजर आईडी बनाना है जिससे आप लॉगिन करके जो है राशन कार्ड में करेक्शन करेंगे। तो कुछ भी आप लिख सकते हैं, अपना नाम हो गया, कुछ भी हो गया, जो कि यूनिक होना चाहिए, ठीक है। या फिर आप यहाँ से सजेशन भी ले सकते हैं, आपको बहुत सारे जो है आईडी यहाँ पे सजेस्ट भी कर दिया जाता है। उसके बाद एक पासवर्ड बनाएंगे, उसी पासवर्ड को यहाँ पे कंफर्म करेंगे। पासवर्ड किस प्रकार से रहेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कम से कम जो है आठ कैरेक्टर में होना चाहिए, जिसमें एक स्पेशल कैरेक्टर और एक जो है आपका लोअर जो लेटर होता है किसी प्रकार की कोई डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, रजिस्टर के बटन पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार से आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जो है कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो कहेगा कि आप अपना केवाईसी के साथ प्रोसीड करना चाहते हैं तो इसको टिक कर सकते हैं, और केवाईसी को स्किप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। तो मेरा मानना यही रहेगा कि आप यहाँ पे इसको स्किप कर दीजिएगा। चलिए मैं इसको स्किप कर देता हूँ। जैसे ही आप स्किप करेंगे तो अब क्या होगा कि आपको जो है लॉगिन पेज पे फिर से रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा, जहाँ पे आपने जो भी यूज़र आईडी जो बनाया था जन परिचय का उसको डालेंगे, पासवर्ड को डालेंगे, कंसेंट देके आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। कई बार जो है यूज़र आईडी आप भूल जाते हैं तो यहाँ पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड आपने जो भी बनाया था उससे डालकर जो है आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो इसको डालने के बाद आपको जो है साइन इन के बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं जो है मोबाइल पे ओटीपी लेना चाहता हूँ तो इसको सिलेक्शन करूँगा और उसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे जो भी लास्ट में आपका नंबर दिखा रहा है, जो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया हुआ है, उस नंबर पे एक ओटीपी गया हुआ है। ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और आपको जो है साइन इन के बटन पे क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप लॉगिन कर लेंगे ना तो आपके सामने मेरी पहचान का जो डैशबोर्ड है यहाँ पे खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, राशन कार्ड सर्च करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं आपके सामने सर्च करके दिखा रहा हूँ। राशन कार्ड बस इतना ही सर्च करेंगे ना तो आप यहाँ पे देखेंगे Bihar ration card online apply करने का जो है लिंक यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद एक्सेस नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है एक लॉगिन का यहाँ पे बटन आ जाएगा। अब यहाँ पे लॉगिन करेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अब जो है रजिस्ट्रेशन का पेज खुलेगा। तो ये जो है राशन कार्ड का रजिस्ट्रेशन है। पहले आपने जो रजिस्ट्रेशन किया वो जो है जन्म परिचय का किया, तो यहाँ पे राशन कार्ड का जो है रजिस्ट्रेशन आपको करना है, जिसमें जिस भी नाम से आपका राशन कार्ड है, यानी कि जो भी राशन कार्ड आपके पास अवेलेबल है, जिसमें परिवार का जो मुखिया होता है, यानी कि मेन जो राशन कार्ड धारी होता है, उसका जो है नाम यहाँ पे आपको टाइप करना है। उनका यहाँ पे हिंदी में नेम, उनके बाद उनका ही आधार कार्ड आपको डालना है। वो चाहे मान लीजिए परिवार के मुखिया हो सकते हैं या फिर परिवार में जो भी राशन कार्ड मेंबर हैं उनका भी आप नाम डालेंगे तो उनका ही आधार नंबर डालेंगे, नहीं तो परिवार का मुखिया रहेगा राशन कार्ड का तो उसका यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे। जिनका जानकारी भरेंगे उनका ही आधार नंबर यहाँ पे भरना है। फिर यहाँ पे स्टेट ऑटोमेटिकली सिलेक्ट रहेगा, आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट बतानी है, उसके बाद पिन कोड लिखना है। अगर आपके पास कोई ईमेल आईडी है तो डाल, डाल सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी मोबाइल नंबर दिया हुआ है वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आप किसी प्रकार की कोई छेड़खानी नहीं कर सकते हैं, तो ऐ-, ऐसे ही इसको रहने दीजिएगा। फिर यहाँ पे कैप्चा आपको नजर आ रहा है, कैप्चा को फिल करेंगे, एक बटन मिलेगा सबमिट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ऑनलाइन आवेदन करने का जो लिंक है यहाँ पे खुल जाएगा, जहाँ पे सबसे पहले अप्लाई ऑनलाइन के सामने आपको जाकर जो है अप्लाई फॉर करेक्शन के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही करेक्शन के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है राशन कार्ड नंबर मांगा जाएगा। तो आपके पास जो राशन कार्ड है जिसमें आप करेक्शन करना चाहते हैं, नाम जोड़ना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, उस राशन कार्ड नंबर को यहाँ पे इंटर करेंगे, सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे। आपने जो है invalid ration card not found का बटन मिल रहा है, इसका मतलब ये है कि आपने जो रजिस्ट्रेशन किया हुआ है वो जो है उस कैंडिडेट का जो है जानकारी डालकर नहीं किया हुआ है, इसलिए जो है जानकारी यहाँ पे आपको इस तरह से देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जिनके भी नाम से आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे राशन कार्ड धारी का, उनका ही आप यहाँ पे राशन कार्ड नंबर डालकर जो है डेटा को फाइंड कर सकते हैं, और नहीं तो राशन कार्ड नंबर एक बार चेक कर लीजिएगा और उसके बाद सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे। तो अगर आप उस राशन कार्ड धारी के नाम से जो है रजिस्ट्रेशन किए होंगे, जानकारी डालकर रजिस्ट्रेशन किए होंगे, तो आपके सामने जो है यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ऑप्शन खुलने के बाद देखिए बोला गया है कि कार्डधारी का मतलब परिवार का जो वरिष्ठ महिला है उसका जो है जानकारी यहाँ पे फिल करना है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास राशन कार्ड है, ठीक है, तो इस तरह से राशन कार्ड आप देखेंगे जिसमें जो भी यहाँ पे देख सकते हैं कि सीरियल नंबर में फर्स्ट में जिनका नाम दिया गया होगा या फिर यहाँ पे कार्डधारी का नाम दिया गया होगा ना, उनका ही जानकारी यहाँ पे फिल आउट करना है। ठीक है, तो अपने राशन कार्ड में चेकआउट कर लेना जो भी कार्डधारी के नाम के सामने नाम लिखा हुआ है या फिर यहाँ पे सदस्य में फर्स्ट में जिनका नाम लिखा हुआ है ना, उनके नाम से ही यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, तो सबसे पहले उनका नाम जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको अंग्रेजी में टाइप करना है, फिर यहाँ पे आपको हिंदी में टाइप करना है। उनके पिता का नाम यहाँ पे आप दे सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे पिता का नाम हिंदी में देंगे। फिर यहाँ पे उनका जो है जेंडर बताएंगे कि पुरुष हैं कि महिला है, जो भी आपका कंडीशन है उस हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे कार्डधारी के साथ संबंध क्या है, तो यहाँ पे स्वयं ही रहने देंगे क्योंकि यही कार्डधारी जो है मतलब यही आवेदक है और यही इनका जानकारी भर रहे हैं, तो यहाँ पे स्व ही रहेगा। उसके बाद यहाँ पे जाति आपको बताना होगा कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, जो भी जाति है ना उसके अंतर्गत जो है जाति की जानकारी आपको देना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, तो इस तरह सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो है जाति का जो श्रेणी का सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको देना होगा, यानी कि जाति प्रमाण नंबर का जो सर्टिफिकेट नंबर होता है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है। फिर भी यहाँ पे आय का स्रोत बताएंगे कि जिनका भी आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उनका जो है आय का स्रोत क्या है। मान लीजिए महिला है, नहीं कमाती है, तो इनका जो है आप एन ए कर सकते हैं, नोट एप्लीकेबल, ठीक है। अगर कमाती हैं तो इनका जानकारी आप भरेंगे कि आय का स्रोत क्या है। और यहाँ पे देखिए कार्डधारी का जो मासिक आय है आपको बतानी है, अगर काम करती है तो मासिक आय कितने कमाती है इनकी जानकारी आप भरेंगे। ध्यान रखेंगे कि दस हज़ार से अधिक होगा तो यहाँ पे एलिजिबल आप नहीं हो पाएंगे राशन कार्ड के लिए, ठीक है। तो अगर वो महिला काम करती है, मासिक आय है तो यहाँ पे भरेंगे, नहीं तो यहाँ पे जीरो जीरो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। ध्यान रखेंगे जो आय प्रमाण पत्र बनेगा ना आवेदक के ही नाम से बनेगा, ठीक है, लेकिन उसमें जो भी आय रहता है ना वो पूरा फैमिली का रहता है। तो ऐसा नहीं है कि महिला काम करती है तभी उनका आय प्रमाण पत्र बनेगा। मान लीजिए उनका हस्बैंड काम करते हैं तो उनका भी आय इसमें इंक्लूड होता है। तो ऐसे में इसको जो है आपको कैलकुलेट करके नहीं डालना है। अगर महिला काम नहीं करती है, उनका कोई आय नहीं है, तो यहाँ पे जीरो जीरो आप कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी उनके पति का जब जानकारी डालेंगे उस समय जो है इसको कैलकुलेशन करके डालना होगा, हम आगे आपको बताएंगे इसके लिए, ठीक है। तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिएगा। तो इसका जो भी सर्टिफिकेट नंबर है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, इसको ही आपको वहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पे कार्डधारी का जो सर्टिफिकेट नंबर है, जैसे कि आ, मासिक आय का जो सर्टिफिकेट नंबर है, आय प्रमाण पत्र आपके पास होगा, उसका सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे आपको फिल करना है। फिर यहाँ पे परिवर्तन का कारण आपको बताना बताना है कि आप जो है किस प्रकार प्रकार का परिवर्तन करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे तो आपको निवास में परिवर्तन करना है, यानी कि एड्रेस वगैरह को चेंज करना है, तो उसके लिए भी आप फॉर्म भर सकते हैं। किसी का नाम जोड़ना चाहते हैं, कोई मेंबर आपके घर में आ, मतलब जन्म ले लिया हुआ है या फिर छूट गया है, उसका नाम जोड़ना चाहते हैं तो इसको आप बता सकते हैं। कोई मेंबर का मृत्यु हो गया है जिसका नाम आप डिलीट करना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। कार्ड में जो भी जानकारी है उसमें किसी प्रकार की अशुद्धि है जिसको आपको चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अन्य भी कोई आपका कारण हो सकता है, तो जो भी आपका कारण है, मान लीजिए इसमें मल्टीपल आप काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपका कारण होगा, एक्चुअल में जो आपका कारण होगा ना, वही आपको बताना है कि हाँ आपको जो है किस लिए राशन कार्ड में परिवर्तन करना है। तो जो भी आपका कंडीशन होगा उस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कार्डधारी का जो बैंक का नाम है बताना होगा। आप चाहें तो दूसरा भी बैंक दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले जो आपने बैंक दिया था वो आपके पास नहीं है तो दूसरा भी दे सकते हैं। सबसे पहले तो बैंक का नाम आपको सिलेक्ट करना होगा। फिर यहाँ पे कार्डधारी का जो बैंक शाखा है वो आपको बताना होगा कि कहाँ है, ठीक है, क्योंकि आपके जो है एरिया के रिलेवेंट ही मिलेगा, क्योंकि आपने जानकारी डाला हुआ है ना उसके हिसाब से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी आपके आसपास में आपने जो खाता खुलवाया होगा, क्योंकि आपके आसपास में ही बिहार में ही होनी चाहिए, तो यहाँ पे उसका आपका बैंक शाखा आपको बताना होगा। फिर यहाँ पे आईएफएससी कोड सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, आईएफएससी कोड डालेंगे और उसके बाद उनका जो बैंक खाता संख्या है यहाँ पे फिलअप करेंगे, ठीक है। पूरा जो उनका आवासीय पता है, जैसे कि आप निवास में जो भी पता दिए हुए हैं तो पूरा जो है उनका विलेज हो गया, पोस्ट हो गया, थाना हो गया, डिस्ट्रिक्ट हो गया, स्टेट हो गया, पूरा यहाँ पे पता आपको टाइप करना है, ठीक है। उसके बाद एक बटन मिलेगा सबमिट, इस पर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही जानकारी को आप डालकर यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका जो डिटेल्स है यहाँ पे सेव हो जाएगा। आपको यहाँ पे ओके करना है। जानकारी डालकर आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो सबमिट हो जाएगा। इसमें किसी प्रकार की कोई भी आपको फिर आपको जानकारी कोई गलत आपने डाल दिया हुआ है तो उसको आप सही डालकर यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे राशन कार्ड की जो भी सदस्य की सूची है जिसमें आवेदक के साथ साथ जितने भी सदस्य हैं उन सभी का जो है नाम यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कि उनका जो है नाम, पिता पति का नाम, लिंग, आयु और संबंध और यहाँ पे आधार संख्या भी देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्लियर कर लेना है ना कि इसमें देखिए अगर किसी प्रकार की जो है यहाँ पे नाम हटाने का आप आवेदन करते हैं तो आपका जो है यहाँ पे जो भी नाम है ना उसमें आपका जो है रेड हो जाएगा, ठीक है। किसी प्रकार का जो है नाम अपडेट करते हैं, जैसे कि सदस्य में नाम में किसी प्रकार की जो है अपडेट करते हैं तो आपका जो है ग्रीन वाला कलर है, और किसी प्रकार का जो है नाम यहाँ पे जोड़ते हैं किसी नए सदस्य का तो आपका जो है इस तरह से येलो हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है कलर है। अब यहाँ पे देखिए कैसे क्या करना है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि अगर आपको मान लीजिए कोई भी सदस्य है जिसके नाम में आपको किसी प्रकार की कोई गलती है, जैसे कि मान लीजिए उसका नाम हो गया, फादर का नेम हो गया, मतलब कोई भी जानकारी में किसी प्रकार की कोई अपडेट आपको करना है ना, तो यहाँ पे जो एडिट का बटन मिलता है। जैसे कि मान लीजिए मुझे जो है इनके नाम में किसी ना किसी प्रकार कोई एडिटिंग करना है तो यहाँ पे एडिट का बटन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एडिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो इनका जो है पूरा यहाँ पे जानकारी खुल जाएगा, जिसमें किसी प्रकार की कोई भी आपको एडिटिंग करना है नाम वगैरह वगैरह में, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ हो गया, लिंक हो गया, उम्र हो गया, ठीक है। यहाँ पे कार्डधारी के साथ संबंध क्या है, आधार नंबर भी इवन आप यहाँ पे डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर, खेतिहार मजदूर सरकारी कर्मचारी है क्या है, मतलब इनका जो है पेशा भी बता सकते हैं, आय का स्रोत भी बता सकते हैं और यहाँ पे मासिक आय भी बता सकते हैं। यहाँ पे देखिए मान लीजिए उनके पति जो हैं यहाँ पे काम वाम करते हैं और उसी हिसाब से अपने आय बनवाया हुआ है, जैसे कि आपके पास इस तरह से आय बेसिक आपको दिखाया, तो इसमें आपका जो भी यहाँ पे देख रहे हैं ना, जिस तरह से आपका जो है यहाँ पे पूरा आय सालाना दिखाया गया, जैसे इनका अस्सी हज़ार है, ठीक है। तो इसमें जो है बारह से भाग दे देंगे अब, ठीक है। भाग देने के बाद जो भी आपका निकलेगा ना वो आपका इनका मासिक आय डाल देना है, दर्शा देना है कि इनका जो है मासिक आय इतना है। तो इसमें आप डाल सकते हैं, क्योंकि जो आय बनता है वो पूरा फैमिली का बनता है, ऐसा नहीं है कि जिनके नाम से बनता है उनका ही बनता है। तो इसमें उनके जो पति है ना वो काम करते हैं तो उनका ही आय आपको डालना है। बाकी जितने भी मेंबर हैं या फिर जो भी महिला है अगर वो काम नहीं करती है तो आप जीरो जीरो कर सकते हैं, आय के स्रोत में एन ए कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो विकलांग है तो यहाँ पे बता सकते हैं, और जो भी जानकारी आपको भरना है उसको भर के आपको जो है अपडेट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप जानकारी को डालकर अपडेट के बटन पर क्लिक करेंगे तो इनके जो है नाम में यहाँ पे करेक्शन हो जाएगा, जो भी आपने करेक्शन के लिए अप्लाई किया हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रीन जो है इस पर यहाँ पे इस तरह से एक मतलब पूरा यहाँ पे ग्रीन में इसको हाईलाइटेड कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपने जो है नाम में इसको एडिट किया हुआ है। अब यहाँ पे मान लीजिए किसी का जो है नाम आपको डिलीट करना है तो यहाँ पे जो है एक डिलीट का बटन मिलता है जिस पे आपको क्लिक करना है।
तो इस तरह से जो है आपका जो नाम है डिलीट करने के लिए यहाँ पे इसको मार्क कर लिया गया है, जिसमें देखेंगे तो पूरा जो है आपका यहाँ पे रेड कलर लग गया है। तो ये आप जब अप्लाई करेंगे, सबमिट करेंगे आगे, तो इस यहाँ पे जो है नाम इनका डिलीट हो जाएगा। अगर आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे अंडो करेंगे तो उस प्रकार से आपका हो जाएगा, लेकिन डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट करेंगे तो डिलीट के लिए मार्क हो जाएगा। तो इस तरह से जो है नाम आपको डिलीट करना है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए किसी का जो है नाम आपको जोड़ना है तो नाम कैसे जोड़ सकते हैं। तो नाम जोड़ने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एड मेंबर का, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, सामने जो है नाम जोड़ने का यहाँ पे एक फॉर्म खुलेगा, जिसमें अपना जो भी जानकारी है, जिनका भी आप नाम जोड़ना चाहते हैं उनका जानकारी डालेंगे। जैसे कि उनका नाम क्या है, अंग्रेजी में आधार के अनुसार डालना है, फिर यहाँ पे हिंदी में डालना है, उनके पति या फिर पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे हिंदी में लिखना है। यहाँ से लिंग आप बता सकते हैं कि पुरुष है कि महिला है। फिर यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो है आपको कैलेंडर के माध्यम से चूज करना है। उसके बाद उनका जो स्थिति है बताएंगे कि शादीशुदा है या फिर किस प्रकार से है। उसके बाद जो भी कार्डधारी है, मतलब कि जो भी राशन कार्ड के मुखिया उनके साथ क्या संबंध है, बेटा बेटी हैं, सौर पति है, क्या है बताएंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद उनका जो है आधार नंबर देना मैंडेटरी है, क्योंकि आधार नंबर नहीं रहेगा तो आप राशन कार्ड में नाम नहीं जोड़ सकते हैं। तो आधार नंबर, मोबाइल नंबर कोई भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे वो क्या करते हैं, अगर यहाँ पे जो लिखा गया उसमें से कोई वो काम करते हैं तो बता सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे मान्य नहीं भी कर सकते हैं। उसके बाद आय का स्रोत कोई है तो बता सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पे एन ए कर दीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। वही आपको अप्लाई करना है एन ए। मासिक आय नहीं है तो यहाँ पे जीरो कर सकते हैं, क्योंकि मान लीजिए इनके घर में केवल एक ही व्यक्ति कमाता है तो उसका ही आपको आय दर्शाना है, सभी को अलग अलग आय आपको नहीं देना है। तो यहाँ पे मासिक आय में जो है जीरो जीरो करेंगे। विकलांग है तो यस करके विकलांगता की जानकारी बताएंगे, नहीं है तो नो करेंगे। एड मेंबर के बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही एड मेंबर के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे नाम जो एड हो गया है और यहाँ पे जो आपका येलो कलर है यहाँ पे उसको मार्क कर दिया गया है कि आपने जो है नाम ये वाला ऐड किया हुआ है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि नाम में करेक्शन करना है तो आपको जो है ये वाला कलर हाईलाइटेड हो जाएगा, जैसे कि इसमें हमने करेक्शन किया हुआ है, किसी प्रकार की कोई भी करेक्शन इसमें किए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे नाम डिलीट करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है रेड हो जाएगा, यहाँ पे मार्क हो जाएगा कि ये जो है आपका नाम डिलीट होने वाला है। और नाम ऐड करेंगे तो आपका जो है ये वाला हो जाएगा, येलो वाला, कि इसका मतलब ये है कि आपका जो है नाम यहाँ पे ऐड होने वाला है। तो इस तरह से जानकारी को आपको भरना है। और भी किसी सदस्य में आपको एडिट करना है, डिलीट करना है, नाम ऐड करना है तो और भी नाम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे काम आपको जो भी करना है, जैसे जिस तरह से मैंने बताया हुआ है उस तरह से आपको करना है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको जो है submit and go to annexure verification के बटन पर क्लिक करना है। इसमें किसी प्रकार की कोई भी एडिट वगैरह वगैरह करना है तो आप यहाँ पे बैक जाकर एडिट करेंगे। आपको लगता है कि सभी जानकारी सही है तो यहाँ पे जो है कुछ आपको और डिक्लेरेशन देना होगा, जिसमें अगर आपके पास तीन पहिया चार पहिया वाहन है तो आप राशन कार्ड के लिए एलिजिबल नहीं है, हाँ करेंगे तो आपका राशन कार्ड नहीं बनेगा। तो देख लीजिए अगर आपके पास है तो हाँ, का मतलब ये है कि आप राशन कार्ड के लायक नहीं हैं, यहाँ पे नहीं ही करना पड़ेगा। वहाँ पे देख सकते हैं कि तीन चार पहिया वाले कृषि उपकरण है, फिर भी आप राशन कार्ड के लिए नहीं बना सकते। दस हज़ार से जो है अधिक आपका मासिक आय है किसी भी सदस्य का, तो आप यहाँ पे नहीं बना सकते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं कि आयकर भरते हैं, व्यवसायिक कर भुगतान करते हैं, जिस मकान में रहते हैं उस मकान में सभी कमरों में पक्की दीवारों और छत के साथ तीन अथवा अधिक कमरा है, परिवार के कम से कम सिंचाई उपकरण के ढाई एकड़ अथवा उससे अधिक वित्तीय सिंचित भूमि है, या फिर और भी बहुत सारे यहाँ पे चीज़ दिया गया है जिसमें आपके परिवार के कोई सरकारी सदस्य है, ठीक है। तो ये सारे अगर चीज़ आपके पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अगर नहीं है तो सभी में आपको नहीं ही करना है, ठीक है। इस तरह से नहीं करेंगे और उसके बाद एक ऑप्शन मिलेगा submit and go for document upload के बटन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का यहाँ पे विकल्प मिलेगा। तो मैंने आपको डॉक्यूमेंट बता दिया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले जो आपने फ़ोटो स्कैन करके रखा हुआ है फैमिली वाला, इसको यहाँ पे चूज फाइल के बटन पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। फिर यहाँ पे आवेदक का जो आपने फ़ोटो स्कैन किया हुआ है राशन कार्ड के आवेदक का, केवल उनका ही सिग्नेचर यहाँ पे लगेगा, तो वाला जो है सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। यहाँ पे पूरे फैमिली का फोटो और यहाँ पे आवेदक का सिग्नेचर, ठीक है, दो डॉक्यूमेंट्स आपका हो गया। बाकी यहाँ पे जो सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिल रहा है जो कि एक एम बी से कम बोला जा रहा है, इसमें मैंने आपको बता ही दिया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होनी चाहिए, जिसमें जो भी राशन कार्ड के आवेदक हैं उनका यहाँ पे आधार कार्ड होनी चाहिए, ठीक है, फिर उनका बैंक पासबुक, उसके बाद उनका निवास, उनका अगर वो विकलांग है तो विकलांगता प्रमाण पत्र, और उसके बाद जितने भी सदस्य हैं उन सभी का जो है आधार इसी डॉक्यूमेंट में आपको स्कैन करना है, ठीक है। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको तैयार करके एक ही पीडीएफ ही में आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। बाकी यहाँ पे आपके पास जो इनकम सर्टिफिकेट है जो कि आवेदक के नाम से होनी चाहिए उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे, और कास्ट सर्टिफिकेट जो है आवेदक के नाम से होनी चाहिए उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो इस तरह से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसको यहाँ पे टिक जरूर करेंगे। जैसे कि आप आ, सभी लोग का जो है आधार का यहाँ पे कॉपी लगा रहे हैं, उसके बाद फर्स्ट पेज लगा रहे हैं पासबुक का, रेसिडेंटल सर्टिफिकेट लगा रहे हैं आवेदक का, फैमिली का फोटो ग्रुप, फैमिली का जो है पूरा फोटो लगा रहे हैं, एप्लीकेंट का जो है सिग्नेचर यहाँ पे लगा रहे हैं। अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आप लगा रहे हैं तो टिक करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे इसको। इनकम और कास्ट, तो ये जो है इस तरह से टिक करना है और उसके बाद यहाँ पे upload document and final submission के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे पूछेगा क्या वाकई में आप डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना चाहते हैं, ओके करेंगे और थोड़ा सा वेट करेंगे। इस तरह से आपका जो फॉर्म है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा और आपको जो है एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और उसके बाद ही यहाँ पे आवेदन क्रमांक भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसका जो रिसीविंग है डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहीं पे क्लिक करके उसको प्रिंट कर लेंगे। अब यहाँ पे कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो फिर से अप्लाई के सेक्शन पे जाएंगे, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे अभी आपको दिखाएगा कि final submission pending from your side, जबकि हमने जो यहाँ पे फाइनल सबमिट कर दिया हुआ है और हमें जो है प्रिंट आउट भी मिल गया है। तो इससे आपको नहीं घबराना है, कुछ दिनों का वेट करना है, आपका जो यहाँ पे डैशबोर्ड में शो करने लगेगा। नहीं करता है तो उसका क्या सोल्यूशन है हम अगली वीडियो में बात करेंगे।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि ration card में किस तरह से फैमिली मेम्बर को जोड़ना है, नाम डिलीट करना है या फिर किसी प्रकार की करेक्शन करना है। फॉर्म को भरने के बाद कुछ दिनों का वेट करना होता है, ऑटोमेटिकली आपका वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद आपका राशन कार्ड जनरेट कर दिया जाता है, जिसमें नए फैमिली का नाम जोड़ने के लिए आवेदन किए हैं, डिलीट करने के लिए किए हैं, फिर करेक्शन के लिए करने हैं, वो काम आपका हो जाता है। वहीं से डैशबोर्ड में से आप राशन कार्ड डाउनलोड कर भी सकते हैं। जब आपका वहाँ से अप्रूवल मिल जाएगा उसके बाद उससे आप सारे काम को कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।